देखिए।
तुहिन, ये बताइए मुझे कि भाई पश्चिमी उत्तर प्रदेश में दबदबा आपका, 27 सीटों में 19 आपकी, और पूरे उत्तर प्रदेश में भी अगर मैं कह दूं तो गलत नहीं है, जाट वोट बैंक आपका, फिर क्यों Jayant Chaudhary की जरूरत है भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में?
देखिए गरिमा जी, ये जरूरत की बात नहीं है। जरूरत अगर आज किसी को है अलायंस पार्टनर्स की तो वो कांग्रेस पार्टी को है, लेकिन हर अलायंस पार्टनर उनको छोड़ के भाग रहा है। हमारे लिए देखिए ये एक बहुत महत्वाकांक्षी पार्टी है, जो वर्तमान जो मौजूदा भाजपा है वो बहुत महत्वाकांक्षी पार्टी है। जब हमें लगता है कि 300 सीटें आ रही है, हम प्रयास करते हैं कि 350 आए। जब 350 आ रही होती है तो हमें लगता है कि 370 जाए।
हम्म।
दो तिहाई मेजोरिटी अपने बल पर जीतना, जीतने का जो लक्ष्य हमने रखा है और जो 400 सीटों का पूरा एनडीए के लिए रखा है, वो एक अभूतपूर्व लक्ष्य है। और उससे कांग्रेस की क्या हालत होगी, कांग्रेस को डरना चाहिए, बजाय इससे ये पूछने के कि हमारी क्या जरूरत, हमारे लिए जरूरत नहीं है।
नहीं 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 नहीं, एक सेकंड तो हेन, एक सेकंड तो हेन।
हमारा ये प्रयास है कि अभूतपूर्व मेजोरिटी की ओर हम बढ़े, शत प्रतिशत अस्सी की अस्सी सीटें जीते उत्तर प्रदेश में, और इसके लिए जो हमें अनुकूल लगेगा वो निर्णय हम लेंगे।
हाँ, Jayant Chaudhary का स्वागत है पार्टी में, Jayant Chaudhary का स्वागत है गठबंधन में।
देखिए, हम दो लोगों से परहेज करते हैं, सनातन विरोधी और सनातन विरोधी और भ्रष्ट।
हाँ, Tuhin Sinha,
नहीं देखिए, आपने 25 सितंबर को जब पहली बार, नहीं मैं वही बता रहा हूं, 25 सितंबर को जब पहली बार नीतीश कुमार जो है देवीलाल के एक प्रोग्राम में नहीं जाकर, दे, चौधरी देवीलाल जी के प्रोग्राम में नहीं जाकर दीनदयाल उपाध्याय जी के जन्म दिवस के कार्यक्रम, उस समय आपने पहली बार पूछा था कि नीतीश कुमार आएंगे कि नहीं, और तब भी मैंने कहा था कि जब औपचारिक रूप से वो घोषणा करे तब मैं बताऊंगा।
हाँ,
आज, आज RLD जब तक औपचारिक रूप से कोई घोषणा नहीं करती है तो भाजपा के लिए उत्तर देना उचित नहीं होगा। लेकिन ये स्वाभाविक है कि हर व्यक्ति, हर पार्टी जो है इस देश में,
लेकिन तुहिन ये तो, ये तो तय है, ये तो, लेकिन ये तो आपको मानना पड़ेगा ना कि उत्तर प्रदेश में रिकॉर्ड BJP अपने दम पर नहीं तोड़ सकती। जरूरत है 2% के वोट शेयर वाली पार्टी की भी जरूरत है आपको,
नहीं, नहीं, अब आप विपक्षी पार्टियों की तरह बात कर रही हैं। आप, आप जो है, देखिए, आप अगर आना चाहें आपका भी हम स्वागत करेंगे, क्योंकि BJP जो है एक समावेशी पार्टी है। मैंने कहा कि जो व्यक्ति या जो पार्टी सनातन विरोधी नहीं है और भ्रष्ट नहीं है, उनके प्रति वो एक अनटचेबिलिटी की भावना कदापि हमारे में नहीं है।
नहीं तो फिर वो, वो वाला जो नैरेटिव है BJP का, एक अकेला सब पर भारी।
हम प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में बिलीव करते हैं और समय के अनुसार जो उचित
तुहिन, आप तो भानुमति का कुनबा कहते हैं इनके 28 दलों को, अब 27 रह गए।
नैरेटिव, कोई फिक्स नैरेटिव नहीं। देखिए, नहीं, राजनीति में देखिए, राजनीति में एल के आडवाणी जी, माननीय एल के आडवाणी जी एक टर्म यूज करते थे, प्रिंसिपल फ्लेक्सिबिलिटी, इसका हिंदी, हिंदी में आप अनुवाद कर सकते हैं। लेकिन प्रैग्मेटिज्म और, और जो व्यवहारिक कुशलता के बगैर राजनीति आगे नहीं चलती है।
हम्म
तो इसलिए राजनीति में अगर कोई रिजिड होता है ना, तो उसका वही हालत होता है जो आज कांग्रेस पार्टी की है, जो आज 40 सीट भी नहीं जीत पाई। ये मैं आपके शो पे लिख के दे रहा हूं।
हम्म
तो बजाय इसके कि आप सवाल उनसे पूछे, देखिए हमारे, हम एक समावेशी पार्टी है, जो जो हमारे साथ जुड़ना चाहेगा।
तो फ्लेक्सिबिलिटी यही है ना फिर कि भ्रष्टाचार पर फ्लेक्सिबिलिटी। तुहिन, भ्रष्टाचार पर फ्लेक्सिबल हो जाते हैं आप, परिवारवाद पर फ्लेक्सिबल हो जाते हैं आप, एक अकेला सब पर भारी इस स्टेटमेंट पर भी फ्लेक्सिबल हो जाते हैं आप, भानुमति का कुनबा जोड़ा इस पर भी फ्लेक्सिबल हो जाते हैं।
नहीं नहीं, मैंने स्पष्ट कहा कि दो विषयों पर मैंने स्पष्ट नहीं नहीं, देखिए, कुछ चीजें, कुछ चीजों पर हम बहुत इनफ्लेक्सिबल हैं। अगर ओवैसी कभी ज्वाइन करने की कोशिश करेगा हम उसको आने नहीं देंगे। ममता बनर्जी अगर कभी आने की कोशिश करें, ये लोग जो हैं, अगर डीएम का डीएमके अगर आना चाहेगी, मौजूदा डीएमके, मैं उस डीएमके की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो आज जो है आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है डीएमके, सनातन विरोधी बयान देती है, वो आना चाहेगी, हम उसका स्वागत नहीं करेंगे, हम उसको दूर रखेंगे।
हाँ।
लेकिन जो व्यक्ति या जो पार्टी भ्रष्ट नहीं है और सनातन विरोधी नहीं है, उसके लिए दरवाजे खुले हैं, लेकिन हम ऑन मेरिट डिसाइड करेंगे।
हम्म Akhilesh Yadav के लिए खुले हैं दरवाजे?
प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स यही होती है कि ऑन मेरिट आपके अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के। क्या पूछा आपने?
Akhilesh Yadav is welcomed.
नहीं, Akhilesh Yadav की भी कोई गुंजाइश नहीं है। Akhilesh Yadav ने कार सेवकों पर उनकी पार्टी ने हमला किया था, प्रहार किया था, उनकी भी कोई गुंजाइश नहीं है।
हम्म तो Jayant Chaudhary इज वेलकम्ड, ये आपका, हाँ, Jayant Chaudhary का स्वागत कर रहे हैं आप, अनुप्रिया पटेल कर रही है, केशव प्रसाद मौर्य कर रहे हैं, रविशंकर,
और कोई नाम नहीं, पहले तो उनको निर्णय लेना है ना, वो औपचारिक बयान दे, वो स्पष्ट करें, उसके बाद हम प्रतिक्रिया देंगे।
हम्म ठीक।